दोस्तों, किसी भी खिलाड़ी का संन्यास कई बार क्रिकेट की दुनिया और प्रशंसकों की भावनाओं में एक खालीपन छोड़ जाता है। मसलन दक्षिण अफ्रीका के महान खिलाड़ी एबी डिविलियर्स के संन्यास ने क्रिकेट की दुनिया को हैरत में डाल दिया था। उनके फैंस इसे बिल्कुल भी कबूल करने को तैयार नहीं थे। हालांकि डिविलियर्स एकमात्र क्रिकेटर नहीं थे जिन्होंने अपने अचानक संन्यास के साथ विश्व क्रिकेट को सकते में डाल दिया था। भारतीय टीम से भी कई ऐसे संन्यास आए जिन्होंने दुनिया को सकते में डाल दिया था। तो चलिए दोस्तों, इस विडियो में आज हम आपको तीन ऐसे भारतीय क्रिकेटरों के बारे में बताएंगे जिनके अचानक रिटायर होने के निर्णय ने क्रिकेटिंग दुनिया को चौंका दिया था। इससे पहले अगर आपने अभी तक इस विडियो को लाइक नहीं किया है तो इस विडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। महेंद्र सिंह धोनी 2014 में भारत बॉक्सिंग डे टेस्ट में ड्रा के लिए जूझ रहा था जब उनके कप्तान ms धोनी 24 रनों पर टीम की नैया को किनारे पहुंचा रहे थे। तभी चार ओवर शेष रहते हुए मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में मैच को ड्रा पर समाप्त कर दिया गया। धोनी ने अपने ट्रेडमार्क स्टाइल में एक स्टंप को उखाड़ फेंक दिया, जैसा कि वह हमेशा किया करते थे, और मैच के बाद के कप्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपने संन्यास के बारे में कोई आशंका व्यक्त नहीं की। इस बात का खुलासा बीसीसीआई ने एक विज्ञप्ति जारी करते हुए किया, जिसमें सभी प्रारूपों में खेलने के तनाव को टेस्ट क्रिकेट से सेवानिवृत्ति होने का कारण बताया। धोनी भारत के सबसे सफल कप्तानों में से एक रहे। उन्होंने 60 टेस्ट कार्यकाल में 27 से अधिक जीत में टीम इंडिया का नेतृत्व किया। हालांकि विदेशी दौरे के साथ भारत ने 2011 से 22 टेस्ट मैचों में से केवल दो जीते और 13 में उन्हें हार मिली थी। sourav गांगुली चैपल विवाद के बाद भारतीय टीम में वापसी के एक साल बाद sourav गांगुली ने तब क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी जब उन्हें लंबे समय के बाद 2008 में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में शामिल किया गया था। 2005 में गांगुली और चैपल व बोर्ड के बीच हुए लंबे विवाद के बाद बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के पहले मैच से पूर्व संवाददाता सम्मेलन में खुलासा किया कि ये चार मैचों की श्रृंखला उनके करियर की आखिरी सीरीज होगी। ये घटना खासकर तब हुई जब गांगुली को शेष भारत और दिल्ली के बीच ईरानी कप मैच के लिए नजरअंदाज कर दिया गया था। 113 टेस्ट मैचों के इस अनुभवी खिलाड़ी और भारत के सबसे सफल कप्तानों में से एक गांगुली ने बयालीस पॉइंट अट्ठारह की औसत से बहत्तर सौ बारह रन और 311 एक दिवसीय मैचों में चालीस पॉइंट तिहत्तर की औसत से ताबड़तोड़ ग्यारह हजार तीन सौ तिरसठ रन बनाए, जिसमें 22 शतक भी शामिल थे। अंबाती रायडू युवराज सिंह के जाने के बाद से भारतीय टीम को नंबर चार का कोई भी विकल्प नहीं मिल रहा था। कई खिलाड़ियों को आजमाने के बाद अंबाती रायडू को भी आजमाया गया, जो उनमें सबसे सटीक बैठे।
और साथ ही एक शतक भी जड़ दिया। वर्ल्ड कप 2019 से पहले ये माना गया कि इस वर्ल्ड कप में अंबाती रायडू भारतीय टीम के साथ वर्ल्ड कप खेलने जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और रायडू को वर्ल्ड कप की टीम में नहीं चुना गया। साथ ही वर्ल्ड कप खेलते खेलते कई खिलाड़ी चोटिल हो गए और उसके बाद भी रायडू की जगह दूसरे खिलाड़ियों को तरजीह दी गई, जिससे कि रायडू नाराज हुए और संन्यास की घोषणा कर बैठे, जो कि किसी को उम्मीद नहीं थी। हालांकि कुछ समय बाद उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने संन्यास से वापसी कर ली थी, लेकिन अभी तक उन्हें एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला है।